नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त Mohit Ranta. Computer awareness की सीरीज़ में जो हमारा आज का टॉपिक है वो है Computer Architecture. Computer Architecture को आज की इस सीरीज़ में हम डिस्कस करने वाले हैं। आज से देखिए, पिछली जो दो वीडियोस थी उनमें हमने 40 के करीब क्वेश्चंस लिए थे। जो आज की हमारी जो सीरीज़ का ये पार्ट रहेगा, इसमें हम 75 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा सेशन कंटिन्यू होगा, आगे बढ़ता जाएगा, हम क्वेश्चंस की जो संख्या है एक सीरीज़ में हम उसको बढ़ा देंगे। तो Computer Architecture आज की इस सीरीज़ में हम बात करने वाले हैं 75 क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। तो आप अंत तक हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए हमारा आज का सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने यहाँ पर है, the basic function performed by computer is. तो कंप्यूटर के द्वारा जो बेसिक फंक्शन इस्तेमाल किए जाते हैं वो कौन कौन से है? Data processing, data storage, data movement, data control या ऑल ऑफ the above. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है यहाँ पर fifth, all of the above. ये सारे जो है ये कंप्यूटर के फंक्शंस है, ठीक है। आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, dash forms the backbone for building successful computer system. तो इसके लिए बैकबोन का काम क्या करता है? वो करता है Computer Architecture. Computer Architecture जो है ये बैकबोन का काम करता है कंप्यूटर सिस्टम को बिल्ड करने में, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। The first computer architecture was introduced in, जो पहला Computer Architecture था वो कब इंट्रोड्यूस किया गया? ये किया गया 1970 में। ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको मैं क्वेश्चन में हाईलाइट करता रहूँगा और आपको एक दो बार बताऊँगा, इसलिए ध्यान से देखें, ठीक है। तो ये 1970 जो है यहाँ पर Computer Architecture इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने यहाँ पर है, which circuit board is used in all electronic system such as computer, calculator, digital system. तो ये कौन सा है? ये है यहाँ पर आर्किटेक्चर, फर्स्ट इसका राइट आंसर है, ठीक है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल हमारे सामने जो है वो कुछ इस तरह से है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, the system unit, इसका जो राइट आंसर है वो है ये, the system unit is the container that houses electronic components. ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है, which of the following is metal और plastic case that hold all the physical part of the computer. तो ये है सिस्टम यूनिट। सिस्टम यूनिट जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल हमारे पास हमारी जो स्क्रीन पर है वो ये है the component that process data are located in which of the following. तो इसका जो सही जवाब है वो भी आपके सामने यहाँ पर है, सिस्टम यूनिट 3 इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है which of the following is not responsible for the performance of the computer. तो कौन सा नहीं है? ये है number of keys in the keyboard, ये है जो कि कंप्यूटर की परफॉर्मेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बाकी सारे इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन लेते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन यहाँ पर हमारी स्क्रीन पर है, an dash device is any device that provide information which is sent to the CPU। तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है इनपुट। अगर इनपुट आपका, अगर हम इनपुट करते हैं तो उसके बाद ही जो इन्फॉर्मेशन है वो हम तक पहुँच पाती है। ठीक है, अगला आता है which of the following include as a type of input. ठीक है, इनपुट के टाइप में देखिए डेटा जो है ये भी इनपुट का टाइप है, प्रोग्राम्स है, कमांड्स है, यूज़र रिस्पॉन्स है, ये सारे क्या होते हैं आपके टाइप ऑफ इनपुट होते हैं। तो इसलिए इसका जो सही जवाब है वो है ऑल ऑफ these. अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने यहाँ पर है information that comes from external source and fed into computer software is called. इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है इनपुट। सेकंड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है यहाँ पर है input units convert data in computer in dash. तो किसमें? एक्सेप्टेबल में। ठीक है, तो सेकंड इसका राइट आंसर है। 13th question लेते हैं। 13th question यहाँ पर है the unit send the processed result to the user. किस तरह से भेजता है? ये देता है आउटपुट के तौर पर। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है output unit include plotter, printer, monitor या ऑल ऑफ the above. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है all of the above. Printer के तौर पर भी आउटपुट मिलता है, प्लॉटर और मॉनिटर के तौर पर भी आपको आउटपुट मिलता है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल यहाँ पर है this component is required to process the data into information and consist of integrated circuit. इसका जो सही जवाब है वो है आपके सामने यहाँ पर सी, CPU। CPU इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल जो है वो ये है, यहाँ पर दो सवाल को हम इकट्ठे ही लेंगे। तो ये है the central processing unit CPU in a computer consist of. किस चीज़ से, क्या क्या चीज़ें होती है इसमें? ये होती है control unit, arithmetic logic unit और मेमोरी यूनिट। तो थर्ड जो है ये इसका राइट आंसर है। 17th question लेते हैं, which instruction is used for loading data into CPU accumulator regulator from memory. तो इसका जो सही जवाब है वो है फर्स्ट लोड। लोड इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। 18th question है where does computer and Where does computer add and compare data? ठीक है, तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है यहाँ पर CPU chip third जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं, what is the brain of the computer? तो ब्रेन ऑफ the computer जो है वो किसे कहा जाता है, ये आपको याद होना चाहिए, ये भी एक इम्पॉर्टेंट सवाल है। ये है CPU। CPU इसका राइट आंसर है। CPU को ब्रेन ऑफ the computer कहा जाता है। CPU is fabricated as a single integrated circuit which is known as, उसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है माइक्रो प्रोसेसर। सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the CPU chip used in a computer is partially made up of, किस चीज़ की बनी होती है? इसके बारे में हमने कल भी बात की थी, तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर है वो है आपके सामने सिलिका। सिलिका की बनी होती है CPU की जो partially made up CPU chip जो है ये सिलिका की बनी होती है। ठीक है, अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है, the main job of a CPU is to, तो ये क्या होता है मेन जॉब? मेन जॉब होता है कैरी आउट प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस, और दूसरा होता है प्रोसेस डेटा एंड इंफॉर्मेशन। तो बोथ 1 एंड 3 जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है, the main purpose of time sharing technique used in computer is to make best use of the, तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने है यहाँ पर CPU। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है, the CPU is made up of two smaller components, वो कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं? वो होते हैं ALU and CU। ये इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, the CPU comprises of control, memory and dash units, तो कौन सी यूनिट्स होती है? इसका जो सही जवाब है वो है यहाँ पर अर्थमेटिक ओब्लिक लॉजिक यूनिट्स, तो ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, what is the responsibility of the logic unit in the CPU of the computer? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर सेकंड है, to compare numbers. 27th question लेते हैं। 27th जो क्वेश्चन है वो आपके सामने ये रहा, which unit of computer help in communication between the memory and the arithmetic logical unit? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर फोर्थ है, CPU। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, which part of the computer is used for Calculating and comparing. तो कौन सा इस्तेमाल किया जाता है? ये किया जाता है ALU, arithmetic logical unit, ठीक है। अगला आता है pick the one that is used for the logic operations और comparison such as less than equal to और ग्रेटर देन एटसेट्रा। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर AL है, ALU first जो है ये इसका राइट आंसर है। 30th question लेते हैं। 30th question है what does ALU in computing denotes. तो ALU जो है ये क्या डिनोट करता है, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। तो ये यहाँ पर आपका राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल हमारे सामने ये है, how many types of arithmetic operations does the ALU of computer perform. तो कितने तरीके के कर सकता है परफॉर्म? तो इसका राइट आंसर है 4 तरीके के परफॉर्म कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, processors contain a control unit and an dash. तो इसका जो राइट आंसर है ये है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, फोर्थ इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं, which of the following executes the computer command, arithmetic unit या लॉजिक यूनिट। तो इस सवाल का सही जवाब जो है ये है both 1 and 2, arithmetic and logic units, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर ये रहा, which unit is a combinational digital electronic circuit that perform arithmetic and bitwise operation on integer binary numbers. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है यहाँ पर fourth ALU। Internal memory is an CPU, internal memory in a CPU is nothing but. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ए सेट ऑफ रजिस्टर। 35 का राइट आंसर ये रहा। अगला सवाल लेते हैं, which among the following is a small set of data holding place that is a part of the computer processor and may hold an instruction, a storage address, a kind of a data. इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है <clears throat> register. First जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल यहाँ पर ये है, the portion of CPU that coordinates the activities of all the other computers component is the, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है कंट्रोल यूनिट। थर्ड है, ये है इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है, which among the following is an important circuit in a computer system that directs the operation of the processor. तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है कंट्रोल यूनिट। फिफ्थ जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं।
अगला जो सवाल है वो आपके पास कंट्रोल यूनिट हम कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास 39th question. 39 question जो है ये आपकी स्क्रीन पर है। The part of computer that coordinates all its function is called its, इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है इट्स कंट्रोल यूनिट। ठीक है, 40th question लेते हैं। The control unit control other units by generating, क्या जनरेट करके <clears throat> करा जाता है? तो ये है कंट्रोल सिग्नल। फर्स्ट जो है ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल यहाँ पर है control unit of a digital computer is often called, तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है नर्व सेंटर। इसके बाद अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने यहाँ पर है, who invented the first microprocessor? Who invented the first microprocessor? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है टेड हॉफ। टेड हॉफ ने पहले माइक्रो प्रोसेसर का जो है इन्वेंट किया था, इसकी खोज की थी। अब microprocessor is a brain of the computer and is also called, इसे क्या कहा जाता है? इसे माइक्रोचिप भी कहा जाता है। अगला सवाल लेते हैं, माइक्रो प्रोसेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है microprocessor can be used to make, क्या बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? Computer, calculators, digital system, all of these. तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑल ऑफ these, fourth इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल जो है वो है the microprocessor is made up of millions of transistors, ये इसका राइट आंसर है। The microprocessor of a computer ये आता है अंडरस्टैंड्स ओनली मशीन लैंग्वेज। जो माइक्रो प्रोसेसर होता है वो सिर्फ मशीन लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है और जो मशीन लैंग्वेज है वो है 0 और 1। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है memory unit that communicates directly with the CPU is called, तो इसे कहा जाता है मेन मेमोरी। ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अगला सवाल है CPU retrieves its data and instruction from, तो ये करता है मेन मेमोरी से, थर्ड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है which computer memory is used for storing programs and data currently being processed by the CPU, तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है इंटरनल मेमोरी, सेकंड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने ये रहा।
अगला सवाल है, the input output processor has a direct access to dash and contain a number of independent data channels. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है यहाँ पर मेन मेमोरी, 1 इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं, the word computer usually refer to the central processing unit plus. तो इसका जो सही जवाब है ये है इंटरनल मेमोरी, तो सेकंड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर जो है वो ये है, the CPU and memory are located in which of the following devices. तो इसका जो सही जवाब है ये है मदरबोर्ड, ये इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल जो है वो आपकी स्क्रीन पर ये है, the main circuit board is the computer that connects the part of the computer is the. तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है मदरबोर्ड। अगला क्वेश्चन है, personal computer use a number of chips mounted on an main circuit board, what is the common name of such boards. तो इन बोर्ड्स का जो कॉमन नेम है वो क्या होता है? तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है मदरबोर्ड, सेकंड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल जो है वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ये है, which of the following are the components that reside on motherboard. Motherboard में कौन कौन से कंपोनेंट है जो कि रिजाइड करते हैं? CMOS battery, PCI slot, fan या ऑल ऑफ the above. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑल ऑफ the above. अगला सवाल लेते हैं, the communication line between CPU, memory and peripherals is called. तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है bus. 1 is the right answer. Next question लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash connects components inside the motherboard like CPU and system memory. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है इंटरनल बस, 3 इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, the address of input output devices और memory is carried by the. तो इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पर एड्रेस बस। अगला है, a physical connection between the microprocessor, memory and other parts of micro computer is known as. तो इसे क्या कहा जाता है? इसे एड्रेस बस कहा जाता है। 60th question लेते हैं। 60th question आपके सामने यहाँ पर है, the read write line belongs to. तो रीड राइट लाइन जो है ये बिलोंग करती है the control बस को, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा, अगला क्वेश्चन है the name of the location of a particular piece of a data is. इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है एड्रेस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is used to connect the different external devices. इसका जो राइट आंसर आपके सामने है वो यहाँ पर है एक्सटर्नल बस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is not an integral part of a computer. Which is not an integral part of a computer. तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है UPS। UPS is the right answer. Next question लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a device that not only provides surge protection but also furnish the computer with battery backup power during a power outage is. तो इसे क्या कहा जाता है? 64। इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है यूपीएस। अगला क्वेश्चन लेते हैं a temporary storage area attached to the CPU for input output operations is a. तो ये क्या कहलाता है? इसका जो राइट आंसर है वो है बफर। सेकंड इसका राइट आंसर है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल जो है वो है to measure the speed of the processor dash is used. तो स्पीड ऑफ the processor को मापने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? इसका सही जवाब है क्लॉक स्पीड। ठीक है, नेक्स्ट आता है a uniform interval of CPU time allotted for use of performing a task is known as. तो इसे क्या कहा जाता है? इसे टाइम स्लाइस कहा जाता है। Fourth is the right answer. अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल है what is the full form of DMA। DMA की फुल फॉर्म क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। फर्स्ट जो है ये इसका राइट आंसर है, ये भी याद रखिएगा, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस। अगला क्वेश्चन है the machine cycle includes. तो ये क्या इंक्लूड करती है? फैच, डिकोड, एग्जीक्यूट, स्टोर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नन ऑफ the above. ठीक है, none of these. 70th question लेते हैं। 70th question है when machine instruction are being executed by the computer the instruction phrases followed by the execution phase is referred as. तो ये किस चीज़ के रेफर्ड करती है? ये है इंस्ट्रक्शनल साइकिल। ठीक है, थर्ड इसका राइट आंसर है। 71st question लेते हैं। 71st question है dash is the process of carrying out command. Command को कैरी आउट करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है executing. Executing is the process of carrying out command. ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो आपके स्क्रीन पर कुछ इस तरह से है, the processor must have two inputs. ठीक है, तो वो कौन कौन से इनपुट्स है जो कि प्रोसेसर के होने चाहिए? वो है instruction and data. Instruction and data जो है ये इसका राइट आंसर है। 73rd question जो है dash defines the parameters of the action and depends on the operation. तो कौन से ऑपरेशन पर डिपेंड करता है? ये है ऑपरेंड। ठीक है, तो सेकंड जो है ये इसका राइट आंसर है। 74th question लेते हैं। 74th question यहाँ पर है Pipeline strategy is called implement dash. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पर वो है इंस्ट्रक्शन प्रीफेच। ठीक है, इंस्ट्रक्शन प्रीफेच सेकंड जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला और आज की जो हमारी आज का ये टॉपिक है उसका लास्ट क्वेश्चन ये है, इसको लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है आज का, on the motherboard the connection points for chips are referred to as. तो ये रेफर करते हैं सॉकेट। ठीक है, सेकंड इसका राइट आंसर है। सो गाइज ये हमारी आज की वीडियो थी जिसमें हमने 75 क्वेश्चंस को डिस्कस किया जो कि बेस्ड ऑन थे Computer Architecture पर। अगला जो हमारा सीरीज़ होगी, अगली जो हमारा क्वेश्चन होगा, अगला पार्ट आएगा कंप्यूटर हार्डवेयर पर, जो कि बहुत जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। आप इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ पर आप जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर मैं आपको लिंक दे दूँगा जहाँ से आप ये PDF जो है ये भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें, हमें सपोर्ट करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।